नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। दिल्ली सरकार के खिलाफ केंद्र सरकार का अध्यादेश, यानी arvind kejriwal की कुर्सी पर खतरे के बादल मंडरा रहे हैं और इसलिए केजरीवाल ने नेगोशिएशन किया Congress के साथ, पूरे विपक्षी पार्टियों के साथ कि अगर आप लोग अध्यादेश के लिए जो बिल पेश होने वाला है उसमें राज्यसभा में हमारा साथ नहीं देते हैं तो फिर हम विपक्षी एकता के इस गठबंधन में सहयोग नहीं करेंगे, अलग रहेंगे। लेकिन क्या विपक्षी एकता होने के बावजूद, क्या Congress के साथ एक आध और पार्टियों के आने के बावजूद राज्यसभा के नंबर गेम में arvind kejriwal पास होंगे? ऐसा लगता तो नहीं है, क्योंकि दो दिनों से कश्मकश की स्थिति चल रही थी। arvind kejriwal और Congress दोनों एक दूसरे से बातचीत कर रहे थे, कई दूसरी पार्टियां भी केजरीवाल का सहयोग कर रही थी। और एक बड़ी बात ऐसे हुई कि जब जगदीप धनखड़ राज्यसभा में पेश किए जाने वाले बिल के बारे में राज्यसभा के सारे सांसदों से बातचीत कर रहे थे और बात जब ऑर्डिनेंस को रिप्लेस करने वाले बिल पर आई तो उसके बाद Congress बीच में से उठकर चली गई। आम आदमी पार्टी के दो राज्यसभा सांसद संजय सिंह और राघव चड्ढा ने सवाल उठाया और उसके बाद Congress ने इसका विरोध किया और फिर सब लोग राज्यसभा से जो बातचीत चल रही थी, जगदीप धनखड़ जो बात कर रहे थे, उनको छोड़कर चले गए और उसी के साथ बीआरएस के सांसद भी चले गए। यानी कि इन लोगों को लगने लगा कि केसीआर जो अभी तक विपक्षी एकता में शामिल नहीं हुए, वो अचानक से ये ऑर्डिनेंस के रिप्लेस करने वाली जो बिल आने वाली है उसमें राज्यसभा में arvind kejriwal का साथ कैसे देने लगे। इसका मतलब ये था कि arvind kejriwal बैकडोर से केसीआर के साथ सेटिंग कर रहे थे। ऐसे भी केजरीवाल और केसीआर का पुराना याराना है। शराब घोटाले का पैसा तेलंगाना गया, केसीआर की बेटी कविता ने भी कई करोड़ रुपए खाए हैं और इसीलिए इन लोगों की सेटिंग कामयाब होने वाली थी। लेकिन अचानक से एक और खबर आती है कि मायावती ने कह दिया है कि ऑर्डिनेंस पर जो बिल आएगा उसमें हम किसी का साथ नहीं देंगे, या तो हम उस कार्रवाई से बाहर रहेंगे या फिर इसके खिलाफ वोट करेंगे। यानी अब जो मामला है वो नंबर गेम में फंसा है कि क्या अगर विपक्षी पार्टियों में से कुछ और पार्टियों को arvind kejriwal तोड़ लेते हैं तो राज्यसभा में ये बिल अटक जाएगा। अगर आंकड़ों की बात करें तो किसी भी स्थिति में पूरी विपक्षी पार्टियां एक भी हो जाए तो भी इसमें भारतीय जनता पार्टी जो बिल लाने वाली है उसमें कोई दिक्कत होने वाली नहीं है, क्योंकि नंबर गेम में arvind kejriwal फेल होते नजर आ रहे हैं। वो उम्मीद करके बैठे हैं कि ये जो बिल पेश किया जाए उसको किसी तरीके से रोके, और इसलिए जब जगदीप धनखड़ ने ये बात उठाई कि ये बिल लाया जाएगा राज्यसभा में, तो संजय सिंह और राघव चड्ढा ने जो पहला सवाल उठाया वो यही कहा कि ये मामला अभी supreme court में चल रहा है और supreme court इसे पांच जजों के बेंच में भेजने का फैसला कर चुका है, इसलिए supreme court में जो पेंडिंग है उस पर बिल लाने की क्या जरूरत है। इसी पर जगदीप धनखड़ ने दोनों को फटकार लगाई और राघव चड्ढा संजय सिंह को कहा कि आप लोग संविधान पढ़ो, प्रोसीडिंग पढ़ो, नए नए संसद में आए हो, आपको जानकारी होनी चाहिए कि supreme court से संसद को कोई लेना देना नहीं है। अगर supreme court में कोई सुनवाई चल रही है किसी मामले को लेकर तो क्या उसको लेकर कोई बिल पेश नहीं किया जा सकता? क्या कानून नहीं बनाया जा सकता? पहले प्रोसीडिंग के नियम कानून को पढ़ो। ये कोई गली नुक्कड़ नहीं है, चाय की दुकान नहीं है जहां पर तुम लोग आओगे और जैसे मन करे वैसे कोई बात भी उठाकर बोल दोगे। ये बहस का मुद्दा नहीं है, चुपचाप बैठकर सुनना है सुनो, नहीं तो यहां से बाहर निकल जाओ। ये फटकार लगा के बाहर भी निकाल देती। लेकिन जहां तक नंबर गेम की बात है, अभी राज्यसभा में 238 सांसद हैं, 245 में से 7 सीटें वैकेंट है, जिसमें से 4 राज्यसभा की सीटें जो जम्मू कश्मीर के लिए निर्धारित है वो भी वैकेंट है, क्योंकि जम्मू कश्मीर में विधानसभा का चुनाव नहीं हुआ है और विधानसभा में जब चुनाव ही नहीं हुआ है, विधायक ही नहीं है, तो वहां पर राज्यसभा के प्रतिनिधि कैसे जाएंगे। यानी 4 सीटें वहां खाली है, 2 सीटें जो राष्ट्रपति मनोनीत करते हैं 12 सांसदों को, उसमें से 10 सांसद ही मनोनीत हुए हैं, 2 सीटें वहां पर भी वैकेंट है और एक सीट उत्तर प्रदेश में वैकेंट है, क्योंकि एक सीट पर जो भारतीय जनता पार्टी के राज्यसभा सांसद थे हरिद्वार दुबे, उनकी मौत पिछले महीने हो गई, जून के महीने में हो गई और उस पर अभी चुनाव नहीं हुआ है। लेकिन उसके अलावा यानी 238 सीटें हैं और 238 38 सीटें में अगर कोई बिल पास करवाना है तो उसके लिए 120 सांसदों की जरूरत होगी। और अगर जो इस बीच खेल चला है उसमें सबसे स्पष्ट तरीके से मायावती ने कहा है कि हम इसमें भाग नहीं लेंगे ऑर्डिनेंस पर चर्चा के दौरान, यानी कि हम वोट नहीं करेंगे। या अब अगर वो वॉकआउट करने के लिए तैयार हैं तो एक सौ सैंतीस हो जाएगा, यानी कि 119 सांसदों की जरूरत पड़ेगी भारतीय जनता पार्टी को इस बिल को पास करवाने के लिए, क्योंकि राज्यसभा में मायावती का एक ही सांसद है। हालांकि लोकसभा में 9 सांसद हैं, लेकिन लोकसभा में भारतीय जनता पार्टी को किसी के सपोर्ट की जरूरत ही नहीं है। इसलिए केजरीवाल लोकसभा की बात नहीं करते हैं, राज्यसभा की बात करते हैं। अब एनडीए की बात करते हैं कि कैसे एनडीए को 117 सीटों पर जनमत बहुमत इकट्ठा हो सकता है। अभी अगर राज्यसभा में एनडीए की बात करते हैं तो भारतीय जनता पार्टी के पास 93 सांसद राज्यसभा में हैं और उसके अलावा 5 जो नॉमिनेटेड सांसद हैं उन्होंने भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता स्वीकार कर ली है, यानी कि जो 5 सांसद हैं राष्ट्रपति द्वारा नॉमिनेटेड वो सब भारतीय जनता पार्टी के मेंबर बन चुके हैं, यानी 98 सांसद अकेले भारतीय जनता पार्टी के पास है। उसके बाद सहयोगी पार्टियां जो है भारतीय जनता पार्टी की, यानी एनडीए के कुनबे की बात करें तो एआईएडीएमके जो सहयोगी पार्टी है जिसने एनडीए की बैठक में शामिल भी हुआ और उसके पास 4 सांसद हैं राज्यसभा में, और उसके अलावा 9 सांसद एक एक यानी छोटी छोटी पार्टियों के, जैसे अठावले की पार्टी के एक सांसद हैं, उसी तरीके से अलग-अलग जो एनडीए की सहयोगी पार्टियां हैं नॉर्थ ईस्ट के और साउथ इंडिया के, वो सारी पार्टियों को मिला के 9 सांसद हैं। यानी अगर इस तरह से देखा जाए तो एनडीए की सहयोगी पार्टियां यानी भारतीय जनता पार्टी के अलावा 13 राज्यसभा के सांसद इन पार्टियों के पास हैं। यानी अगर भारतीय जनता पार्टी को टोटल देखा जाए तो 116 सांसद ऐसे हो जाते हैं और उसके बाद एक सांसद जो है वो अभी एनसीपी के प्रफुल्ल पटेल, जो कि अजीत पवार के खेमे में आए हुए हैं, वो भी एनडीए में शामिल हो चुके हैं। अब एनसीपी के पास 2 सांसद हैं और 2 सांसद शरद पवार के गुट में हैं, यानी टोटल 3 सांसद जो एनसीपी के पास था उसमें से एक एनडीए में शामिल हो चुके हैं अजीत पवार के साथ। अब दूसरी तरफ हम बात करते हैं अपोजिशन पार्टियों की, जहां पर arvind kejriwal खेल करने की कोशिश कर रहे थे, इतने दिनों से कोशिश कर रहे थे कि किसी भी तरीके से Congress सपोर्ट कर दे। अब Congress की क्या स्थिति है? राज्यसभा में अभी तक Congress के 31 सांसद थे, लेकिन जो पश्चिम बंगाल में राज्यसभा की 6 सीटों पर चुनाव हुआ उसमें Congress के पास जो पहले से एक सांसद थे वो अब नहीं रह पाए, क्योंकि वहां पर विधायक ही नहीं है। ये भारतीय जनता पार्टी के लिए एक बड़ी फायदे की बात हुई, क्योंकि जो पश्चिम बंगाल में राज्यसभा का चुनाव हुआ उसमें पहली बार भारतीय जनता पार्टी विधायकों से चुनकर एक सांसद राज्यसभा की पश्चिम बंगाल से ला पाई। इसमें एक सांसद का नुकसान Congress को हो गया, यानी कि अभी Congress के पास 30 सांसद हैं, लेकिन उसके बाद 13 सांसद टीएमसी के हैं राज्यसभा में, 10 सांसद हैं आम आदमी पार्टी के, क्योंकि 3 दिल्ली से हैं और 7 सांसद जो हैं वो पंजाब से हैं, यानी 10 सांसद आम आदमी पार्टी के, 10 सांसद डीएमके के हैं, 6 राजद के, 5 जदयू के, 5 सपा के, ये सारे मिला के 97 सांसद अभी राज्यसभा में अपोजिशन पार्टियों के हैं, जिसका गठबंधन हो गया है, जो साथ में काम करने की बात कर रहे हैं, जो arvind kejriwal को सपोर्ट कर रहे हैं, उसमें सीपीआई, सीपीएम सारी पार्टियां शामिल हैं। लेकिन इसके अलावा 29 राज्यसभा सांसद ऐसे हैं जो न तो एनडीए में हैं और न ही अपोजिशन पार्टी के इस गठबंधन के साथ हैं। उसमें से पहला जो सांसद की बात करते हैं और जिसकी संख्या भी ज्यादा है वो है बीजू पटनायक की बीजू जनता दल, जिसके अभी प्रमुख नवीन पटनायक हैं, जिन्होंने नीतीश कुमार को भी फटकार लगा दी थी और दूसरे तरफ एनडीए के साथ संपर्क तो रखते हैं, उसमें शामिल नहीं हुए हैं। उनके 9 सांसद हैं, जबकि दूसरे आंध्र प्रदेश की एक पार्टी है वाईआरसीपी Congress, यानी कि वाईआरसीपी के पास 9 सांसद हैं और टीडीपी आंध्र प्रदेश की ही पार्टी है जो अभी भारतीय जनता पार्टी के साथ गठबंधन की कोशिश में लगी है, उसके भी एक सांसद हैं। साथ ही जो कर्नाटक में जेडीएस है उसके भी एक सांसद खुद देवगौड़ा हैं और उसी तरीके से सिक्किम डेमोक्रेटिक फ्रंट सिक्किम की पार्टी है जिसके एक राज्यसभा सांसद हैं, यानी टोटल 29 सांसद ऐसे हैं जो कि किसी गठबंधन का हिस्सा नहीं है। अगर इसमें से कुछ सांसदों को arvind kejriwal अपने साथ कर लेते हैं, अगर जगन मोहन रेड्डी जो कि अभी आंध्र प्रदेश में कंफ्यूजन की स्थिति में है क्योंकि भारतीय जनता पार्टी टीडीपी के साथ गठबंधन करने जा रही है। इसलिए अगर जगन मोहन रेड्डी arvind kejriwal का साथ देते हैं नवीन पटनायक के बारे में, तो लगभग ये तय है कि वो साथ नहीं देंगे। और अगर सारे 29 सांसदों में से 10 से 15, 20 कोई भी कितना भी आंकड़ा हो जाए, अगर अपोजिशन पार्टियों के साथ केजरीवाल के साथ जुड़ जाता है तो भी एनडीए का आंकड़ा बहुमत के करीब है। और अगर भारतीय जनता पार्टी को बाय the way कुछ समर्थन की जरूरत है तो उसमें जो बात की जा रही है 5 नॉमिनेटेड सांसदों की, जो कि अभी भारतीय जनता पार्टी के मेंबर नहीं बने हैं, उसमें महेश जेठमलानी भी शामिल हैं, उसमें पीटी उषा भी शामिल है। ये लोग भाजपा के मेंबर नहीं बने हैं, लेकिन भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने ही इन्हें नॉमिनेट करवाया है। वो पांचों का समर्थन भी भारतीय जनता पार्टी को मिलेगा। और दूसरी तरफ जो इंडिपेंडेंट दो सांसद हैं, उसमें से एक कपिल सिब्बल हैं और दूसरे अजीत कुमार भुइयां हैं। अजीत कुमार भुइयां असम से आते हैं, जबकि कपिल सिब्बल को समाजवादी पार्टी ने सहयोग करके नॉमिनेट करवाया है। इसका मतलब है कि कपिल सिब्बल तो अपोजिशन पार्टियों के साथ रहेंगे, ये तय है। लेकिन दूसरा जो इंडिपेंडेंट सांसद है अजीत कुमार, वो तो असम के हैं और असम के वो सांसद इंडिपेंडेंट पूरी तरीके से ये माना जा रहा है कि वो भारतीय जनता पार्टी का सहयोग करने वाले हैं। यानी 118 सांसदों का तो ऐसे ही समर्थन भाजपा को मिल रहा है। लेकिन दूसरी तरफ एक और सांसद हैं जेडीएस के देवगौड़ा, वो पूरी तरीके से तैयार हैं एनडीए में आने के लिए। पिछले दिनों एचडी कुमारस्वामी ने भी यही बात कही थी कि अगर हमें किसी से गठबंधन करना ही होगा तो हम जीतने की संभावना वाली पार्टी से करेंगे, यानी कि एनडीए से करेंगे, भारतीय जनता पार्टी के साथ करेंगे। इसलिए उनका समर्थन भी मिलना लगभग तय है। और जहां तक सिक्किम डेमोक्रेटिक फ्रंट की बात है, नॉर्थ ईस्ट में तो Congress और अपोजिशन पार्टियों का पूरा संपर्क ही खत्म हो गया है, इसलिए एसडीएफ भी भारतीय जनता पार्टी के साथ ही है। और जो जिस तरीके से माहौल तैयार हो रहे हैं और जो लग रहा है, अगर नवीन पटनायक भी भारतीय जनता पार्टी के साथ रहे, जो हर मुद्दे पर, हर बिल पर वो भाजपा के साथ रहे हैं, और वाईएसआरसीपी ने भी अगर वोट से अपने आप को बाहर कर लिया समर्थन देने के बदले, तो पूरी तरीके से भारतीय जनता पार्टी के पास सिर्फ 120 सांसद नहीं बल्कि 130 से ज्यादा सांसद होंगे, जो कि इस बिल को पास करवाने के लिए काफी है। इसलिए जो प्रयास चल रहे हैं इस ऑर्डिनेंस को रिप्लेस करने वाले बिल को रोकने के लिए राज्यसभा में, उससे केजरीवाल परेशान हो गए हैं। उन्हें पता है लोकसभा में पारित हो जाएगा, राज्यसभा में भी ये लोग कुछ नहीं कर पाएंगे। अगर सारी अपोजिशन पार्टियां भी मिल गई तो कुछ भी इनके अनुकूल नहीं हो सकता है। इसलिए बार-बार supreme court का हवाला दे रहे हैं कि supreme court में पेंडिंग है तो इस बिल को पेश ही न किया जाए। लेकिन हंगामा तो होगा, यानी हंगामे के पीछे एक बड़ी वजह यह है कि जो ड्राफ्ट बना है इस ऑर्डिनेंस को रिप्लेस करने वाले बिल में, वो ड्राफ्ट बड़ा खतरनाक है। उसमें साफ तौर पर कह दिया गया है कि अब दिल्ली में पूरा का पूरा पावर का सेंटर केंद्र के पास होगा। ट्रांसफर पोस्टिंग की ही सिर्फ बात नहीं है, यहां पर एलजी को बॉस बनाने के लिए जो पिछले बार national capital territory amendment bill 2021 आया था, उसमें भी जहां जहां सरकार शब्द का उपयोग किया गया था वहां 11 जगहों पर सेंट्रल गवर्नमेंट लिख दिया गया था। और इसलिए इन सबको मिला के जो इस बार अमेंडमेंट बिल आने वाला है उससे केजरीवाल की कुर्सी हिल जाएगी। वो केवल दिखावे के सीएम रह जाएंगे, उनके हाथ से सारी शक्तियां छीनने वाली है। और यही वजह है कि arvind kejriwal बौखला रहे हैं, चारों तरफ से समर्थन जुटाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इनका सारा अभियान अब 2 दिन के बाद ही रुकने वाला है। और फिर अगर अपोजिशन पार्टियों की एकता के बावजूद, Congress के समर्थन के बावजूद ये बिल राज्यसभा में जैसे ही पास होगा, arvind kejriwal एक ऐसा शातिर नेता है कि Congress से अपने आप को अलग कर लेगा, इस अपोजिशन पार्टियों की एकता से अलग कर लेगा। क्योंकि arvind kejriwal ने सबसे पहला सवाल उस बैठक में सीट शेयरिंग को लिए उठाया था और दिल्ली में तो 1-2 सीटों पर वो एडजस्ट करने के लिए तैयार है, जैसे पिछले बार 2019 में भी Congress से बातचीत चली थी, लेकिन पंजाब में वो कंप्रोमाइज करने के लिए तैयार नहीं है। और दूसरी तरफ चूंकि Congress 8 सीटों पर पिछली बार लोकसभा में पंजाब से जीती थी, वो भी कंप्रोमाइज नहीं करेगी। इसलिए केजरीवाल चाहता है कि इस समय अगर हम पंजाब और दिल्ली में Congress के साथ गठबंधन करें और दूसरे राज्यों में चुनाव ही न लड़ें, तो इससे बढ़िया है कि मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, हिमाचल, इन राज्यों में, हरियाणा जैसे राज्यों में दो-दो एक-एक सीटों पर चुनाव लड़के अगर संजोग लग गया तो 2-3 सीटें लोकसभा में दूसरे राज्यों से आ सकते हैं। इसलिए बिल जैसे ही पारित होगा, कानून बनेगा, विपक्ष की पार्टियों के बीच विस्फोट होगा, केजरीवाल भी उससे बाहर निकल आएगा। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।